हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ब्रेन हेमरेज के बारे में, यानी ब्रेन हेमरेज क्या होता है, क्या उसके symptoms रहते हैं और क्या उसके कारण हो सकते हैं और कैसे उसको मैनेज करेंगे। ब्रेन हेमरेज स्ट्रोक का एक टाइप है जिसमें ब्रेन को जो आर्टरी ब्लड सप्लाई करती हैं वो सडनली रैप्चर हो जाती हैं और उसके कारण वहाँ से ब्लड निकलता है और वो ब्रेन में कलेक्ट हो जाता है, जिसको हिमेटोमा बोलते हैं। ब्लड वहाँ निकलता है वो वहाँ पे सराउंडिंग टिश्यू में इरिटेशन करता है, जिसके कारण वहाँ पे इडिमा हो जाती है, जिसको सेरेब्रल इडिमा बोलते हैं। ये हिमेटोमा और सेरेब्रल इडिमा ये दोनों चीज़ें अपने आसपास सराउंडिंग जो ब्रेन टिश्यू रहती हैं उसमें प्रेशर बढ़ाती हैं और उसके कारण वहाँ जो नॉर्मल जो ब्रेन सेल्स रहते हैं उनकी ब्लड सप्लाई प्रॉपर नहीं हो पाती है और वहाँ की ब्रेन सेल्स डेड होने लग जाती हैं। नॉर्मली जो ब्रेन रहता है अपना वो कवर्ड रहता है और उसमें जैसे बाहर से अंदर की तरफ अपन जाएँ तो अपने जैसे स्किन है, स्कैल्प है और फिर बोन आती है, उसके नीचे ब्रेन की तीन लेयर्स रहती हैं। जो आउटर लेयर रहती है उसको डूरामेटर बोलते हैं, फिर मिडल लेयर रहती है जो इसको एरेकिनोइड बोलते हैं और इनर लेयर रहती है जिसको पायामेटर बोलते हैं। तो जो ब्लड है वो इन लेयर्स के बीच में भी हो सकता है या प्रॉपर ब्रेन में कहीं पर भी ब्लीडिंग हो सकती है। यदि जो ब्लीडिंग है वो होती है अपनी स्कैल्प जो बोन है और जो डूरामेटर है उसके बीच में होती है तो उसको बोलते हैं इपिडूरल ब्लीडिंग या इपिडूरल हिमेटोमा। यदि ब्लीडिंग होती है डूरा के नीचे तो उसको बोलते हैं सब डूरल हेमेटोमा या सब डूरल ब्लीडिंग। यदि ब्लीडिंग होती है अरोकिनोइड में तो उसको बोलते हैं सब अरोकिनोइड हेमरेज। और यदि ब्लीडिंग होती है प्रॉपर ब्रेन में तो उसको बोलते हैं पेरेनकाइमल ब्लीडिंग और इंट्रासेरेब्रल ब्लीडिंग। तो जो ब्रेन हेमरेज है उसके symptoms डिपेंड करते हैं कौन से एरिया पे ब्लीड, ब्लीडिंग हुई है और कितनी ज़्यादा ब्लीडिंग हुई है और कितना एरिया अफेक्ट हुआ है। तो जो कॉमन सिम्टम रहते हैं, सबसे पहले हेडेक होएगा और हेडेक इतना तेज़ रहेगा, सीवियर हेडेक रहेगा जैसे लाइफ में पहले कभी नहीं हुआ। हेडेक के साथ साथ में आपको नोजिया है, वोमिटिंग है या चक्कर आना या फिर आंखों में देखने में भी कुछ दिक्कत हो सकती है, आपको निगलने में और निगलने में या खाने में भी दिक्कत होएगी, मुंह आपका टेढ़ा हो सकता है, एक साइड के आपके हाथ और पैर हैं उनमें वीकनेस आ जाएगी, आपका बॉडी का कोऑर्डिनेशन और बैलेंस प्रॉपर नहीं हो पाएगा और इसके साथ में आपको सीजर भी आ सकता है जिसको मिर्गी बोलते हैं, यानी मिर्गी का दौरा भी आ सकता है और आ, कई बार यदि ज़्यादा ब्लीडिंग है तो आप बेहोश भी हो सकते हैं। ब्रेन हेमरेज के जो कारण हैं उनमें यदि जो 50 साल से पहले ब्रेन हेमरेज हो रहा है तो उसमें मोस्टली ट्रोमेटिक कॉज रहते हैं। आप जैसे ब्लंट ट्रोमा हो गया, कोई बाइक से गिर गया, कोई हाइट से गिर गया, तो वो मेन कारण रहता है।
इसके बाद में जो पचास साल के बाद वाले हैं, एल्डरली पर्सन हैं, उनमें हाइपरटेंशन मोस्ट कॉमन कारण रहता है। हाइपरटेंशन यदि लंबे टाइम तक रहेगा तो ये आपकी आर्टरी की जो Layers हैं उनको डैमेज करेगा, कमज़ोर कर देगा और आर्टरी रप्चर हो जाती है। इसके अलावा आर्टरी में एन्यूरिज्म बन जाते हैं, यानी आर्टरी में कई बार कई जगह से फूल जाती है और वो फूलने के कारण वो थोड़ी कमज़ोर हो जाती है और वो बर्स्ट हो सकती है और ब्लीडिंग कर देती है। या फिर जैसे जन्म से ही कई बार आर्टरी और वेन में आपस में कनेक्शन है तो आगे चल के वो कनेक्शन रप्चर हो सकता है और ब्लीडिंग हो जाती है। या फिर जैसे ब्रेन में कोई ट्यूमर है, कैंसर है, तो उसके कारण भी ब्लीडिंग बढ़ जाती है। या फिर आपको अमाइलॉइड एक प्रोटीन रहता है जो कि आपकी आर्टरी में जमा हो जाता है और उनको कमज़ोर करता है और ब्लीडिंग कर देता है। या फिर आपको जैसे ब्लीडिंग टेंडेंसी है, यानी हीमोफीलिया है, कोई एनीमिया है, तो उस उस कंडीशन में भी ब्लीडिंग हो जाती है। या फिर आप ड्रग लेते हैं, कोकेन लेते हैं, ड्रग एब्यूज़ करते हैं, या फिर आपके लीवर की कोई डिजीज़ है, लीवर आपका प्रॉपर काम नहीं कर पा रहा है, उस कंडीशन में भी ये ब्लीडिंग हो सकती है। जैसे ही आपको सिम्टम फील हो, आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना है और वहाँ पे डॉक्टर आपको सीटी स्कैन और एमआरआई स्कैन एडवाइस करेंगे। तो सीटी स्कैन एमआरआई में क्लियर दिख जाता है कहाँ पे ब्लीडिंग हुई है, कितनी ज़्यादा ब्लीडिंग है, कितना एरिया अफेक्ट हुआ है, और उसी हिसाब से फिर आपका भाई आप में जो सुधार है वो कितना जल्दी होएगा और कितना सुधार रहे होएगा, वो सब उससे पता चल जाता है। सीटी स्कैन और एमआरआई के बाद में यदि आपका बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग है, ब्रेन में हेमरेज बहुत ज़्यादा है, आपका मिड लाइन शिफ्ट है और जो ब्रेन की सेल्स हैं उनमें प्रेशर बहुत ज़्यादा आ रहा है नॉर्मल ब्रेन सेल्स पे, तो उस कंडीशन में सर्जरी भी करनी पड़ती है, जिसमें आपका ब्रेन का प्रेशर को रिलीज़ कर देते हैं और जो हिमेटोमा है उसको वहाँ से रिमूव कर देते हैं, तो आपको रिकवरी थोड़ी जल्दी हो जाती है। दूसरा, उसके बाद में यदि बीपी ज़्यादा है उसके लिए आपको बीपी कम करने की मेडिसिन चलाते हैं। आपको सीजर नहीं आए इसलिए एंटी सीजर मेडिसिन देते हैं। ब्रेन का प्रेशर कम होए इसलिए मैनिटोल और डाययूरेटिक्स देते हैं। आपको पेन नहीं हो तो पेन किलर भी देते हैं या स्टेरॉइड भी देने पड़ सकते हैं। इसके बाद में धीरे धीरे उसमें सुधार होता है और जो फिजियोथेरेपी है और स्पीच थेरेपी है वो भी स्टार्ट कर देते हैं, जिससे कि आपकी रिकवरी फास्ट हो जाए। Thank.